राजिस्तान सहीट पुरे देश ने स्वच्छता को लेकर एक बहुत बड़ा कारिकम किया मैं स्वच्छता अभियान को जनांदोलन बना देने के लिए सभी देश वाच्यों का आभार व्यक्त करता हूँ साथियों पुज्य बापु स्वच्छता स्वावलंबन और सर्वसपर्शी विकास के बहुत आग्रही थे बीते नव वर्षों में बापु के इनी मुल्यों को देश ने बहुत अधिक विस्तार दिया है आज चितोर घड में 7200 करोड रुपिय के जिन प्रोजेश का सुभारंभ हुआ है उसमें भी इसका प्रतिविम्ब है साथियों गैस बेज एकोनमी का आधार मजबूत करने के लिए देश में गैस पाइप्लाइन नेट्वर्क बिछाने का अभूत पुर्वा अभ्यान चल रहा है मैसाना से भटिंडा तक की गैस पाइप्लाइन बिछाई जा रही है इस पाइप्लाइन से पाली हनवानगर्ट सेक्शन का आज लोकारपन किया गया है इससे राजस्तान में इंडस्त्री का विस्तार होगा हजारों नए रोजगार बनेंगे इससे बेहनों के कीचन में पाइप से सस्ती गैस पहुचाने का हमारा अभियान भी तेज होगा साथियों आज यहां रेलवे और सडक से जुड़े महत्वपन प्रोदेश का लोकारपन भी हुआ है इन सारी सुविधाओं से मेवार की जनता का जीवन आशान होगा यहां रोजगार के नए आउसर बनेंगे ट्रीपल आईटी का नया केंपस बनने से एजुकेशन हब के रुप में कोटा की पहचान और ससकत होगी साथियों राजस्तान वो प्रदेश है जिसके पास अतीत की विरासत भी है वर्तमान का सामर्स भी है और भविश्य की संभावनाए भी है राजस्तान की ये त्री शक्ती देश का सामर्थ भी बढ़ाती है अभी यहां नाथ द्वारा तूरिस्ट इंटरप्रेशन एवं कल्ट्रल सेंटर का लोकारपन हुआ है ये जैपूर में गोविन देवजी मंदीर सीकर में खाटुशाम मंदीर और राज समंध में नाथ द्वारा के परियतन सरकीट का हिस्सा है इससे राजस्तान का गवरों भी बढ़ेगा और परियतन उद्योग को भी बहुत लाब होगा साथियों चित्तोडगर के पास भगवान कर्ष्ट्र को समर्पित सामलिया सेट मंदीर भी हम सभी की आस्था का केंद्र है हर साल यहां लाखों स्रधालो सामलिया सेट जी के दर्शन के लिए आते हैं व्यापारियों के बीज भी इस मंदिर का विशेद महत्व है भारत सरकार ने स्वदेश दर्शन योजना के तहट सामलिया जी के मंदिर में आधुनिक सुविधाओं को जोडने का काम किया है करोरो रुपिय खट करके यहां बाटर लेजर शो टूरिस्ट फैसिलिटी सेंटर एमपी थीएटर कैफेटेरिया जैसी अनेज सुविधाएं बनाई गई है मुझे भी स्वास है कि इससे सामलिया सेट के भक्तों की सहुलियत और बढ़ेगी साथियों राजस्तान का विकास भारत सरकार के लिए बहुत बड़ी प्राथ्मिक्ता है हमने राजस्तान में एक्ष्प्रेस वे हाइवे और रेलवे जैसे आधुनी इंफ्रासेक्टर पर बहुत फोकस किया दिल्ली मुंबई एक्ष्प्रेस वे हो या अमरिसर जामलगर एक्ष्प्रेस वे ये राजस्तान में लोजिस्टिक्स से जुड़े सेक्टर को नई शक्ती देने वाले हैं अभी कुछ दिन पहले ही उदैपूर जैपूर वंदे भारत ट्रेन भी शुरू हुई है राजस्तान भारत माला परियोजणा के सब्सक्र बड़े राभारतियों समय भी एक महत्वप्र राज्य है साथियों राजस्तान का इतिहास हमें सिखाता है कि हमें वीर्ता वईभव और विकास को एक साथ लेकर आगे बढ़ना चाहिए आज का भारत भी इसी संकल्प को लेकर के आगे बढ़ रहा है हम सब के प्रयास से विक्सित भारत के निर्मान में जुटे हैं जो खेत्र जो वर्ग अतीत में वंचित रहे गए पिछडे रहे गए आज उनका विकास देश की प्राथिक्ता है इसलिए बिते पाँच वर्षों से देश में आकांखी जीला प्रोग्राम सफलता के साथ चल रहा है मेवार के राजस्तान के भी अनेक जीलों का इस अभियान के तहट विकास किया जा रहा है अब तो केंदर सरकार इस कारकम को एक कदम आगे लेकर ताली गई है अब हम आकांखी ब्लॉक्स की पहचान कर उनके तेज विकास पर फोकस कर रहे हैं आने वाले समय में इस अभियान के तहट राजस्तान के भी अनेक ब्लॉक्स का विकास किया जाएगा बंचीतों को वरियता इस संक्रपो लेकर के केंदर सरकार ने वाइबरेंट विलेज प्रोग्रेम भी शुरू किया है जिन सीमावरती गाओं को इतने सानों तक हमने आखरी गाओं माना जाता है अब हम उन्हें पहला गाओं मानकर विकास पर रहे हैं इसका बहुत अधिगलाब राजस्तान के दर्जनों सीमावरती गाओं को मिलना ताय है मैं ऐसे ही विशों पर अपसे कुछ मिनिट बार और विस्तार से जड़ा खुले मैदान में बात करने का और मज़ा होता है यहां कुछ बंदनों पर बंदे रहना पड़ता है तो काफी बातें वहाँ करूंगा राजस्तान के विकास के हमारे संकल्पकों को तेजी से सिद्धी मिले इसी कामना के साथ मेवार वास्यों को नए प्रोजेश के लिए अनेक अनेक बधाई देता हूँ आप सब का बहुत बहुत धन्यवाद